जिन लोगों का जन्म दिन 6 मई को है उन्हें हम सबकी तरब से जन्म दिन की हारदिक शुपकामनाएं आने वाले वर्ष की शुरुवात अच्छी रहेगी करियर और धन के मामले में लाब होगा इस साल नए काम की शुरुवात भी हो सकती है और सबसे बेहतर बात स्वास्थ की स्थितियां बेहतर होती चली जाएंगी क्या करेंगे पूरे साल भर माता लक्ष्मी की अगर उपासना करें तो आपको लाब होगा मंदिर जाके देवी देवता के दर्शन कैसे करें कि उससे हमें लाब हो मंदिर के मध्य में खड़े हो बीचो बीच खड़े हो देवी देवता की मूर्ती के नेत्रों में आखों में गहराई से देखें इसके बाद आखें बंद करके उन्हें अपने हृदय में अपने मन में देखने का प्रयास करें इस तरीके से जब आप दर्शन करेंगे तब मंदिर जाकरके आपकी स्थिती में सुधार होगा और इश्वर की कृपा का अनुभव कर पाएंगे अगर आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कतें जादा हैं साथ में रहना चाहते हैं लेकिन मुश्किलें समाप्त नहीं हो रही हैं क्या करेंगे रोज सवेरे शिवलिंग की वेदी जो चारो तरफ सरकल बना रहता है वेदी उस पर हल्दी लगाईए इसके बाद शिवलिंग उपर जल अर्पित करिए और इसके बाद सुखद वैवाहिक जीवन की प्राथना करिए ऐसा अगर नित्य प्रातह आप करना शुरू करें आपके वैवाहिक जीवन की मुश्किलें दूर हो जाएंगे अगर नौकरी में आपकी उन्नती नहीं हो पा रही है आप मेहनत कर रहे हैं प्रयास कर रहे हैं लेकिन नौकरी में उन्नती नहीं हो पा रही है तो रोज सुबह जब सूर्य भगवान को जल चढ़ाते हैं, तो जल में काले तिल मिला करके, एक लोटे जल में एक चुटकी काला तिल मिला करके, वो जल भगवान सूर्य को चढ़ाएं, आपको लाब होगा, नौकरी में आपकी तरकी सुनिश्चित होगी. एस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक आप और चिटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से